कि हलो एवरिवर्ण हमारे कुछ ने वीच ऑफ दा फॉलॉइंग विलॉंग तो दस्ट्रेम होमोलोग स्रीज से कौन सा बिलॉंग करता है यह हम लोग को बताना है चार यहां पर दिये हुए है तो से वही होगा जिसका जेनरल फॉर्मॉला से अगर जेनरल फॉर्मॉला से तो हम लोग सब का फॉर्मॉला पूट कर लेते हैं और कों से फॉर्मॉला पर दिया हुआ है यहां पर फॉर्मॉला है तो अगर फॉर्मॉला होता है तो अगर यहां पर 3 पूट करते हैं तो यह फॉर्मूला के हिसाब से यहां पर यह आना चाहिए मतलब कि यह एलकेन के वैल्यू को फॉलो करता है मतलब कि C3H8 जो है वह एलकेन को फॉलो करता है के फॉर्मूला पर यह पूट है अब दूसरा है C3H6 सेकेंड नंबर C3H6 अब यहां पर N का वैल्यू यह 3 है तो अगर एलकेन में पॉट कर रहे हैं तो वह क्या आ रहा है C3H8 आ रहा है C3H6 है तो यह CnH2 इन्टू N यहां पर C3H2 इन्टू 3 इस तरह के फॉर्म में है तो यह C3H6 है तो यह यह एलकीन का फॉर्मूला है CnH2N जो है किसका फॉर्मूला है यह C3H6 जो है किस फॉर्मूला पर cn h2n के पॉर्मूला अब c4 h8 थाड का अगर हम लोग देखें तो थाड में हम लोग को है c4 h8 इसको हम लोग क्या खरते हैं इसको कैसे लिख सकते हैं c4 और अट्रोजन को कैसे लिख सकते हैं 2 x 4 मतलब कि c के बगल में यहां पर 4 दिया हुआ है और 2 x 4 दिया हुआ है तो अगर माल लो 4 को n माल लें इसकी जगह पर n माल लें अट्रोजन 2 x n यह जो फॉर्मूला है यह किसका है यह किस फॉर्मूला पर cn h2n के फॉर्मूला पर मतलब कि यह दोनों जो है यह c3 h8 और c4 h8 c3 h6 और c4 h8 वह सेम हमों लोगा सिरीज से ठीक है अब c4 h6 है जो होथा है c4 h6 c4 h6 में अगर देखो गए तो यह हो गया cn h2n-2 के फॉर्मूला पर देखो कैसे c4 इसको कैसे लिख सकते हैं 2 x 4-2 6 को हम लोग ले सकते हैं ऐसे 4 x 2-2 यह cn h2n-2 के फॉर्मूला पर हो गया तो यह इसलिए यह कि क्या है एलकाइन से रिलेट करता है मतलब कि c4 h6 जो है किस फॉर्मूला पर है cn h2n-2 हम लोग को बोला गया है अब उसको जेनरल फॉर्मूला क्या होगा cn h2n आई होथ यह को समझ में आया होगा that's all thank you